बेटा, तुम अपनी बुरी आदतों को क्यों नहीं सुधारते?
पापा, मैं सुधार लूँगा अपनी बुरी आदत, अभी तो बहुत टाइम है और अभी तो बच्चा हूँ मैं।
बेटा, कल तुम्हारे टीचर तुम्हें बुला रहे थे, तुम उनके साथ पार्क में जाना घूमने के लिए।
अच्छा पापा हाँ बिल्कुल। हेलो सर, आज आपने कहा था कि आप पार्क में मुझे घुमाने ले चलेंगे।
हाँ बेटा, चलो घूम कर आते हैं। अरे वाह बेटा, देखो एक छोटा सा पौधा, चलो इसे निकाल के दिखाओ।
अरे सर, इसे मैं एक मिनट में निकाल के दिखाता हूँ। ये देखिए सर, एक मिनट में निकाल दिया।
अच्छा, अब इन झाड़ियों को निकाल के दिखाओ।
हाँ अभी निकालता हूँ, थोड़ा मुश्किल है पर निकाल के दिखाता हूँ। ये तो थोड़ा मुश्किल है निकालना, इसमें तो टाइम लग जाएगा निकालने में।
अच्छा, अब इस पेड़ को निकालने की कोशिश करो।
अरे सर, इसको निकालना तो बिल्कुल ही मुश्किल है, ये तो निकलेगा भी नहीं मुझ पे, चाहे कितनी मेहनत लगा लूँ मैं।
बेटा, तो तुमने देखा, एक छोटे से पौधे को तुम एक मिनट में निकाल देते हो। कुछ झाड़ियों को तुम्हें निकालने में समय लगेगा और एक पेड़ को जो बहुत टाइम से है उसको निकाल ही नहीं सकते तुम।
हाँ सर।
तो मेरे बच्चे, ऐसे ही होती हैं बुरी आदतें। अगर शुरुआत में कोई बुरी आदत है, उसे निकालने की कोशिश करो तो वो एक मिनट में निकल जाएगी, एक या दो दिन में। लेकिन अगर कोई आदत बहुत टाइम हो गया है तो उसे निकालने में थोड़ी मेहनत लगेगी। लेकिन कोई आदत बहुत पुरानी हो गई है तो उसे निकाला ही नहीं जा सकता, क्योंकि वो तुम्हारे अंदर पूरी तरीके से घुस जाएगी। इसलिए अब से तुम अपनी बुरी आदतें छोड़ दो, क्योंकि ये स्टार्टिंग टाइम है तुम्हारी बुरी आदतों का।
सर, मैं आपकी सारी बात समझ गया और अब से मैं अपनी सारी बुरी आदतें छोड़ दूँगा, क्योंकि अगर वो पेड़ की तरह बन गई सारी बुरी आदतें तो कभी छूटेगी ही नहीं मुझसे। Thank you sir, मुझे ये बात समझाने के लिए।
दोस्तों, मिंकू को तो ये बात समझ में आ गई कि अपनी बुरी आदतों को जल्द से जल्द छोड़ दीजिए, वरना अगर वो आपके अंदर बैठ गई पूरी तरीके से तो उसे छोड़ना नामुमकिन हो जाएगा। क्या आपको समझ में आई?